वेरी गुड इवनिंग डिफ्रेंशिल प्रेसर स्विच के बारे में हम लोग देखेंगे एच वी एसी सिस्टम में डिफ्रेंशिल प्रेसर स्विच दो तरगा होता है एर साइड और वाटर साइड तो हम लोग देखते हैं डिफ्रेंशिल प्रेसर स्विच एर साइड के वाले में right में plus और left में minus है लेकिन filter के case में क्या होता है ठीक opposite होता है क्योंकि जो initial pressure drop होता है हर filter के लिए होता है company के तरब से इसे 100 हो गया 90 हो जो भी हो तो plus वाला port होगा पहले होगा और negative वाला बाद में होगा क्योंकि जो filter गंदा होगा तो pressure ज्यादा create होगा तो इसलिए पहले plus होगा बाज वाला minus होगा ठीक है मैंने दिखा है for filter positive side before the plus before the filter and fan for the plus जो part होगा फैन के आगे होगा और इसमें filter केस में पीछे होगा ठीक है filter और और फैन में दोनों में बस उल्टा है एक का याद रखने दूसरे का automatic हो जाएगा तो अभी मैं जो चालू करना होगा फैन एक जो फैन अगर बंद है अगर हमको पता करना है कि चालू है या बंद है तो हम लोगो डिपी स्वीच लगाते है चलो फैन अगर बंद है तो दोनों तरफ प्रेशर कितना होगा 100 होगा तो दोनों का डिफ्रेंस कितना होगा पलस में समाइनस घटाएंगे तो जीरो होगा डिपी रेंस तो 120 है लेकिन अभी 100 है अगर फैन थोड़ा भी स्लो चल है तो अगर इधर 100 है और एक तरफ में 40 है तो भी 60 होगा तो 60 होगा तभी 120 से कम है ना तभी बताएगा कि फैन बंद है तो फैन का मिनिमम स्पीड होना चाहिए इसलिए एच्वेक सिस्टम में जो फैन का स्पीड मीनिमम और मैक्सीमम हम लोग रखते हैं चलो अब केस में क किया तो मुझे वर्क स्टेशन से जहां से मोनीटर करते हैं तो वहां से पता होना चेह ने कि फैन चल रहा है या नहीं तो अभी क्या है कि जब फैन चालू होता है तो निगेटीव प्रेसर क्रिएट होगा आप देखोगे ना कि फैन जब चालू होता हाथ रखोगे तो खी ट तो 120 से क्या यह ज्यादा है ना तो मोनिटर करेगा कि हाँ यह फैन चल रहा है क्लियर डीपी रेंज हमने 120 सेट कर रहा है बर डीपी वेलू जो आया डिफरेंशल प्रिशर हो एक सो 240 आया मैंने दिखाया है कि यह जो हमारा फैन है फैन के आगे मैंने फिल्टर लगा रख है देखो उपर में जो दिखाया है मैं सर्कल करके आपको दिखाता हूं फिर प्रैक्टिकल वीडियो से वह मैंने बना इनिमेट करके और यहां पर प्रैक्टिकल ही दिखाता हूं यह देखो हमारा जो यूनिट है कोई भी हो य और आकर फेन के आगे के आगे में डूलतिको दिखा रहा आई फैन के आगे में रहा है थाकर के फैन के आगे में में वहीं पे यह अगर ऐरे फैन पहरों फैन पर से less. लादा फैन है एक के ऊपर में इसको फैन बैंक हम लोग बोलते हैं वेंटिलेशन में फैन चल भी रहा है ठीक है वीडियो में कम आया अभी दोको जो हमारा यह जो डीपी स्वीच होता है इस पर दर डिजाइन कंडिशन से हम लोग सेलेक्ट करते हैं कौन सचा यह भी यू क्य करना यह देखो जो वील है ना इसको हम लोग फिक्स करते हैं कितना पर रखना अभी हमने कितना पर रखा देखो इधर कि अब हमने सेथी नहीं किया बट इन दोनों के बीच में है 250 और 300 के बीच में तो इसको कितना मानों गया एक range लेंगे हमने 120 का रखा है जब इसको खोलेंगे तो इसमें देखो electrical connection दे रखा है वो electrical connection हम लोग करेंगे ठीक है तो यह हमारा dp switch है तो dp switch दो तरह का होता है air side and water side ठीक है तो यह हमें बताता है कि हमारा fan चल रहा है या नहीं और filter केस में यह बताता है कि filter हमारा आप साफ करने लाएक है उदर इलारम होने लाएगा टेकनिकल डेटा की बात करते है तो out और in होता है maximum जो प्रेशर करता है टेन किलो पासकल तक है ठीक है मेडियम कहां कहां यूज कर सकते है एर में नॉन कंसिबल होना चाहिए नॉन एग्रिसीब ग्रीसिस वहां पर अच्छा एंपिया रेंज जो दिखा है वो देखो कहा है टेंपरेचर रेंज जो है माइनस 20 डिग्री से लेकर के पलस 85 डिग्री से लिए और स्टोरिज का मतल़ किया मतल़ रख सकते है माइनस 40 से लेकर के पलस 85 डिग्री तक और डाइफरेगर्म टाइप का होता है और फिर यो भी वह टेकनिकल चीज है अच्छा इसमें देखो लिखा प्लास्टिक पाइप स्टी वाला पार्ट फिल्टर के पहले आना चीज है ठीक है स्विच बॉड़ी बाकि उसका वेट हो गए दिखा हुए सरा टेकनिकल डेटा है आप चाहें तो ले सकते हैं मेरे पास ही मेरे पास आया हुआ था क्योंकि जब हम लोग स्विच लिए थे तो टेकनिकल डेटा व यानि कि मैस उतना मेको भी नहीं आता बट 240 आ गया अभी क्या डीपी 120 ठीक है यानि कि अब आपको समझ में आगे कि फैन को मोनिटरिंग के लिए होता और यह इसका परपस होता है बीमेस से स्टेशन से वर्के स्टेशन जो होता यानि कि अच्छा लो अब आते हैं फिल्ट के केस में अच्छा अब आते हैं फिल्टर के किस में देखो अगर हमारा कोई विंडो है विंडो से हवा रही है बिल्कुल तो वहां पे कोई प्रिशर ड्रॉप नहीं है लेकिन जब कर्टन लगा देंगा परदा लगाते हैं तो क्या होता है देखो एर डिरेक्ट हमारे के लिए यूज करते हैं इसका अप्लिकेशन एर कंडिशनिंग में होता फैन के लिए होता है फिल्टर के लिए होता है और डक्टिंग सिस्टेम में यूज करते हैं ठीक है और इसका दो परपस के इंडिकेशन के लिए फिल्टर का स्टेटस दिखाता है और फैन का स्टेट फिल्टर साफ है तो क्या या निकि दोनों तरफ जिरू आ गया ना रेंज तो मैंने 120 रखा इसके भी केस में तो अभी जिरू आ गया मतलब क्या है फिल्टर क्लीन है आगे सेकेंड केस में देखते हैं अभी क्या हो अगे देखो डस्ट पार्टीकल बढ़ा बाजू में मैं द अरभीस पार्टीकल है डीपी रेंज मैंड़ इक सोब्डश कर रहा है वगा तो फिल्टर गंदा होगा तो अभी यह 20 पास्कल होगे और इदर सो पास्कल है ठीक है अफकोस अदर फिल्टर में ज्यादा रंस स्ट общем मैं करेंगे तो 150 पासकल हो गया तो DP range कितना है हमारे 120 है ना, तो 150 क्या हूता है, 120 से ज़्यादा होता है, तो 120 से ज़्यादा होगा, तो क्या होगा? अलारम आएगा और अलारम के लिए निये तो रखते हैं, मैंने बोला हैं था कि इसका मोनिटरिंग के लिए, BMS station में हमें पता चलेगा control area में कि हाँ ये filter में इस जगे पर अगर जहां बहुत सारा HU अभी दोको दिखा रहाँ आपको practical videos ये देखो हमारे ये unit है HU बोलो क्राहू बोलो आप अपने भासा में अब देखो इसके case में क्या है कि filter के आगे में मैं गिरा रखा हूँ और ये flow में चेक कर रहा हूँ तो अगर ये dusty होगा तो flow दिखाएगा क्या दिखाएगा flow meter वो लगा रखा हूँ उसको animometer बोलते हैं उसे flow चेक करते हैं देखो यह हमारे DP switch है उसमें plus और minus port है तो plus वाला देखो नीचे लेके आके दिखाएगा हाँ पर flow में चेक कर रहा हूँ अगर ये साफ होगा तो flow ज़्यादा आएगा अगर dusty होगा तो flow कम आएगा तो हमें major करना पड़ रहा है ना बट अगर ये चीज DP switch लगाने का तो था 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 प्रशस ताम गडब्लेस यू तेक चार